नमस्कार दोस्तों ऐसा माना जाता है कि पुराने इमार्त भूतों का पसंदा ठिकाना हुआ करता था लेकिन कई बार ऐसी गटनाय सामने आती हैं जहां भूतों ने उन जंगों को अपना ठिकाना बना लिया है जहां भारी संख्या में लोग आते जाते हैं भूत पुरेतों को लेकर तमाम कहानिया सामने आती हैं इनी में से आप के लिए हम कुछ हुए कहानिया लेकर आएं जहां भूतों ने अस्पताल को निसाना बनाया है नाक्टन हॉल अस्पताल ये अस्पताल इंग्लेंड के लिक्विन में बना हुआ इस अस्पताल से जुड़ी कहानिया आपको हैरत में डाल सकती है जी हाँ, साल 1841 में यह अस्पताल पूरे तरीके से जल गया था इसके बाद दुबारा इसका निर्माड किया गया था नक्तन हाल आफसर नार्मल हॉक्सन का यह घर था से दुबारा बनाये गया था, इसको प्रथम विस्व युद्ध के दौरान बुला लिया गया था युद्ध में भारी संक्या में लोग घायल हो गयते जिसको देखते हुए अफसर अक्षन ने अपने घर देश के रिशर्ज के टीम को दे दिया ताकि घायलों का इलाज हो सके युद्ध से लोटने के बाद अफसर ने इस घर को विमान मंत्राले को बेज दिया मंत्राले ने इस बिल्डिंग में रैफ अस्पताल में तबदिल कर दिया आसपास के लोगों इलाज के लिए यहां आने लगे इस अस्पताल के साथ रहने के लिए कुछ लाज भी बनाये थे लेकिन एक बार फिर अस्पताल की यह मिनार गाल्फ वार के युद्ध के बेट चड़ गई युद्ध के बाद इस अस्पताल की हालत बिगड़ती चली गई आज सिर्फ एक खंडहर बन कर रह गया है तबाह हुई इस इमारत में सिर्फ घोश हॉंटेज ही जाते हैं ऐसा माना जाता है इस बिल्डिंग के कमरे में एक लड़की की आत्मा है कई मरीजों ने सिकायती की उन्होंने सुबा साड़े चार बजे के करेब किसी लड़की की रोने के आवाज सुनी जो किसी बुरे इंसान के बारे में चिला चिला करोती है कहते हैं कि ये किसी अमीर सक्स की नौगरानी थी जिसको मार दिया गया था मारने के बाद उसको इसी अस्पिताल में दफ रहे गया था इसके अलाम कई लोगों ने ये भी बताया कि इस अस्पिताल में कई सैनकों की आत्मा एक अधेड उम्र की मैला के साथ खुंती है इसलिए आज तक वही लोग जाते हैं जिने भूतों का अन्बाव लेना होता है